Welcome to my YouTube channel. मैं Sunita Goyal cook with love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको शादी ब्याह वाले जो bharva baingan होते हैं वो बनाना बताऊंगी। ये देखिए बहुत ही टेस्टी और यम्मी बैगन बनके तैयार हुए हैं। तो चलिए हम रेसिपी अपनी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने 250 ग्राम बैगन लिए हैं जिसे मैंने अच्छे से धो के धो लिया है और इसके डंठल जो हैं आधे कट कर दिए हैं और इनको बीच में से मैं चार हिस्सों में कट कर दूंगी। इस तरह से मैं आपको बता रही हूँ चाकू की सहायता से। यहाँ हम मसाले देख लेते हैं। एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, आधे चम्मच हल्दी पाउडर है और थोड़ा सा गरम मसाला है, आधा चम्मच सौंफ पाउडर है, आधा चम्मच आमचूर पाउडर है, नमक स्वादानुसार है, लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड किया है मैंने। अब हम इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल ऐड करेंगे और मसालों को आपस में मिक्स कर लेंगे। बैगन हमने जो कट करके रखे थे उनमें हम मसाला भर देते हैं इस तरह से। ये देखिए इसी तरह से हमें सारे बैगनों को भर के तैयार कर लेना है। फ्राई पैन में हम ऑयल गरम करेंगे और इनमें एक एक करके सारे बैगनों को हम इसमें रख फ्राई करने के लिए रख देंगे। उलट पुलट करते हुए हमें इन्हें तलना है दो मिनट के लिए। हम फिर इनको ढक के पकाते हैं। ये देखिए हमारे बैगन भुन गए हैं, फ्राई हो चुके हैं। उसी फ्राई पैन में हमने फिर से ऑयल डाल के थोड़ा सा जीरा डाला है। प्याज ऐड करने के बाद जो मैंने एक बड़ा प्याज मैंने चॉप करके रखी थी और उसी में अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, थोड़ा नमक डाला है और इन सबको भून लेते हैं। नमक याद रहे हमने पहले भी इस्तेमाल किया था। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड किया है और इसके बाद हम टमाटर ऐड कर देंगे इसमें। ये देखिए थोड़ा सा पानी डाला है ताकि ये पक जाए अच्छे से। और मिर्च पाउडर तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से भून ले भूनने के बाद अब हम इसमें जो बैगन फ्राई करके रखे थे वो डाल देते हैं और दो मिनट के लिए और पकाएंगे इन्हें हम ढक के। दो मिनट हो चुके हैं। अब इन्हें हम फिर से थोड़ा सा फ्राई करेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे इसमें ताकि सारे फ्लेवर इसमें मसालों का मिक्स हो जाए। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं, बैगन हमारे बनके तैयार हो गए हैं। अब हम इसके बाद इसमें थोड़ी सी धनिया कट करके रखी थी उसको ऐड करेंगे। सब्जी बनके तैयार हो गई है, एकदम से शादी ब्याह वाली फीलिंग के साथ खाइए। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए।